Hello all my dear students, I hope you all are doing good. मैं उम्मीद करता हूं आप सब लोग बहुत बढ़िया होंगे। जैसे जैसे आपके एग्जाम्स नजदीक आ रहे हैं, करीब आ रहे हैं, आप लोग और मेहनत करते जा रहे हो, तो मैंने सोचा मैं भी अपनी तरफ से कुछ और मेहनत करते रहूं आप लोगों के लिए, ठीक है। सो, एक बहुत बड़ा कंसर्न जो सीए फाइनल स्टूडेंट्स के लिए है, Direct Tax स्टूडेंट्स के लिए, ग्रुप टू के Direct Tax स्टूडेंट्स के लिए जो सबसे बड़ा कंसर्न है वो है कि एनआर के अंदर नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन एक पहले से सरदर्द बना बैठा है सारे स्टूडेंट्स का, क्योंकि एक कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन। और नॉन रेजिडेंट टैक्सेशन के अंदर बहुत सारे मल्टीपल टैक्स रेट्स है, बहुत सारे मल्टीपल टैक्स रेट्स, और कहीं कहीं पर नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी लिखा हुआ है, कहीं कहीं पर एफआईआई लिखा हुआ है, कहीं कहीं पर क्यूएफआई लिखा हुआ है, कहीं कहीं पर एनआरआई लिखा हुआ है, कहीं कहीं पर दस परसेंट टैक्स रेट है, कहीं बीस परसेंट, किधर नॉर्मल रेट, कहीं डिडक्शंस मिलते हैं, किधर डिडक्शंस नहीं मिलते हैं, कहीं पर टीडीएस काटना है, कहीं पर नहीं काटना है, कहीं पर आरओआई भरना है, कहीं पर आरओआई नहीं भरना है, ठीक है। तो ये एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेटेड प्रोविजन है। तो इसको कंपाइल करने के लिए मैंने आपके सामने एक कंपाइलेशन लेकर आया हूं आपके सामने, ठीक है। तो ये कंपाइलेशन अगर आप अच्छे से देख लोगे, लगभग तीन पेज है बस, तीन से चार साइड है, दैट्स इट. ये कंपाइलेशन अगर आप देख लोगे तो आपका फिफ्टी परसेंट से ज्यादा एनआर का टॉपिक खत्म हो जाएगा। इसके बाद आपको एनआर में क्या देखना पड़ेगा मैं आपको बता देता हूं। इसके बाद आपको एनआर में रेजिडेंशियल स्टेटस अलग से चेक करना पड़ेगा, जो पोएम वोएम है वो सब कुछ, और जो प्रिजम्पटिव इनकम के प्रोविजन है वो अलग से देखना पड़ेगा, और सेक्शन नाइन डीम्ड इनकम, बस। इसके अलावा और तो एनआर में कुछ नहीं है। जो एनआर में सबसे बड़ा सरदर्द है, सबसे तकलीफ देने वाला पार्ट जो है वो यही पार्ट है, ये जो स्पेशल टैक्स रेट्स है ना वो, तो इन सब का हम लोगों ने कंपाइलेशन करके यहाँ पर बोर्ड पे डाल दिया है। मैं आपको एक्सप्लेन भी कर दूंगा पूरा का पूरा कंपाइलेशन, एक बार एक बार रन थ्रू कर दूंगा, ठीक है। उस तरीके से तो नहीं एक्सप्लेन कर पाऊंगा जिस तरीके से क्लास में किया था, क्योंकि क्लास में तो हमने लगभग आठ नौ घंटे बिताए थे इन प्रोविजंस के ऊपर। लेकिन यहाँ पर मेरा मकसद है, यहाँ पर मेरा ऑब्जेक्टिव है जल्द से जल्द चीजों को खत्म करना और एक कंपाइलेशन आपको देना, ताकि एग्जाम के दिन अगर आपको फटाक से खत्म करना है तो कैसे खत्म कर सकते हो। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, यहाँ पर मैंने दस सेक्शनों का कंपाइलेशन किया हूं। कौन कौन से दस सेक्शन है पहले मैं आपको बता देता हूं। वन वन फाइव ए के अंदर क्या क्या आता है? वन वन फाइव ए के अंदर इंटरेस्ट आता है, रॉयल्टी आता है, एफटीएस आता है और डिविडेंड आता है, ठीक है। अब डिविडेंड तो बहुत सिंपल बात है, डिविडेंड के ऊपर कुछ ज्यादा बात करके मतलब नहीं है। डिविडेंड के ऊपर मैंने नीचे नोट लिख दिया है कि अगर कोई नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी, कौन, अगर नॉन रेसिडेंट या फॉरेन कंपनी अगर कुछ डिविडेंड इनकम कमाती है तो वो फ्लैट ट्वेंटी परसेंट पे टैक्स है, प्लस सरचार्ज इफ एप्लीकेबल और सेस। तो नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी के डिविडेंड इनकम के ऊपर कोई बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं है, वो डायरेक्टली यहाँ पर फ्लैट ट्वेंटी परसेंट पे टैक्स हो जाती है, ठीक है। और यहाँ पर उनको कोई भी डिडक्शन विडक्शन कुछ नहीं मिलता है, फ्लैट ट्वेंटी परसेंट टैक्स है। नाउ दूसरी कौन सी चीज है वन वन फाइव ए के अंदर? वन वन फाइव ए के अंदर जो सबसे तकलीफ देने वाली चीज है वो है इंटरेस्ट। वन वन फाइव ए में चार किस्म के इंटरेस्ट है, ठीक है। तो हमने चार किस्म के इंटरेस्ट को चार कैटेगरी में डिवाइड किया, interest category number one, interest category number two, interest category number three और अगले पेज पे इंटरेस्ट कैटेगरी नंबर फोर, ठीक है। तो ये चार किस्म के इंटरेस्ट हो गए। उसके बाद वन वन फाइव ए में और क्या है? वन वन फाइव ए में एक रॉयल्टी एंड एफटीएस है, जिसमें अगर असेसी का इंडिया में पी नहीं है तो वो वन वन फाइव ए में आता है, और अगर उसका पी है और वो रॉयल्टी कमा रहा है, एफटीएस कमा रहा है, तो वो फोर्टी फोर डीए में चला जाएगा। तो देख लो आप यहाँ पर आपको छह सेक्शन तो मैंने सामने डाल दिया।
<coughs> सॉरी, चार किस्म का इंटरेस्ट, एक रॉयल्टी एफटीएस बिना पीई के और एक रॉयल्टी एफटीएस विथ पीई के। इसके अलावा और कौन कौन से स्पेशल टैक्स रेट्स है आपके नॉन रेसिडेंट के चैप्टर में? <clears throat> चार और स्पेशल टैक्स रेट है, एक 115 एबी, 115 एसी, 115 एडी और एक आखिरी जो प्रोविजन है वो चैप्टर 12 ए वाला 115 सी टू आई जो एनआरआई के लिए एप्लीकेबल है। तो इस तरीके से ये ही टोटल 10 सेक्शन है जो आपके सिलेबस के अंदर नॉन रेसिडेंट्स के लिए एप्लीकेबल है। तो अभी हम लोग सबके बारे में बात करेंगे एक एक करके फटाक से, और ये कंपाइलेशन भी मैं आप लोगों को डाल दूंगा, ये मैं Telegram Channel पे भी डाल दूंगा, वेबसाइट पे भी डाल दूंगा, नीचे इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक भी डाल देता हूं, कमेंट बॉक्स में इसका लिंक डाल देता हूं, वहां से आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो पहले आप समझ लो, सबसे पहले देखो बारीकी से मैं एक एक चीज आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब मैं 10 सेक्शन एट अ स्ट्रेच आपको बताने वाला हूं, क्योंकि आपको भी 10 के 10 एक साथ याद रखना है। एग्जाम के दिन आप एक एक याद करके नहीं जाओगे, दो याद करके नहीं जाओगे, चार याद करके जाओगे तो आपका काम नहीं बनेगा। आपको 10 के 10 एक समय में ऐसे अगर आंख बंद करो ना तो आपके सामने दिखना चाहिए। तो सामने कैसे दिखेगा? एक प्रोविजन पहले पेज पर है, एक प्रोविजन पांचवें पेज पर है, एक प्रोविजन दसवें पेज पर है, तो क्या याद रहने वाला है? बिल्कुल याद रहने वाला है। अगर 10 के 10 सेक्शन 2-3 पेज पर आपके सामने होंगे तो आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे, ठीक है। इसका प्रिंट आउट निकाल लेना, प्रिंट आउट निकाल के इसको पढ़ लेना। आप आधा पौना घंटा इसको अच्छे से पढ़ोगे तो उसको याद हो जाएगा, ठीक है। फिर भी मैं आपको एक बार पूरा का पूरा ओवरव्यू दे देता हूं एग्जैक्टली यहां पर कैसे चलेगी चीजें। सबसे पहले इंटरेस्ट में नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी है, ये कौन है? ये लेंडर है, ये आपको पैसा दे रहा है। दूसरे इंटरेस्ट में भी नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी है, तीसरे इंटरेस्ट में भी नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी है। लेकिन अब जब चौथे इंटरेस्ट पे आओगे ना तो इसको हाईलाइट कर देने का, क्यों? क्योंकि यहां पर अब नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी नहीं है, यहां पर एफआईआई और क्यूएफआई है। पांचवें, पांचवें जो पांचवा है तो वो इंटरेस्ट नहीं है, वो क्या है? वो रॉयल्टी एफटीएस है। तो यहां पर नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी है, लेकिन अग्रीमेंट होना चाहिए आपका और अप्रूवल होना चाहिए। अगर अग्रीमेंट नहीं है ना, अग्रीमेंट नहीं है ना, तो फिर ये यहां पर नहीं आएगा, ये नॉर्मल प्रोविजन में जाएगा। इसका टैक्स रेट भी नॉर्मल होगा, अगर फॉरेन कंपनी है तो 40% एक्सेट्रा एक्सेट्रा, और अगर इंडिविजुअल एचयूएफ जो भी है तो वो स्लैब रेट्स के ऊपर। हाँ, पांचवा छठा सेक्शन भी नॉन रेसिडेंट और फॉरेन कंपनी है, यहां पर साथ में क्या है, अग्रीमेंट यहां पर भी होना जरूरी है और यहां पर भी अप्रूवल होना जरूरी है, प्लस यहां पर पी होना जरूरी है, यहां पर पी नहीं होगा तो चलेगा, ठीक है। तो ये बिना पी वाला रॉयल्टी एफटीएस मतलब डायरेक्टली वहां से सर्विस दे रहा है, इंडिया में कोई पी नहीं है, और ये यहां पर पी वाला है, यहां पर इंडिया में ब्रांच है, ब्रांच के अंदर बैठकर आप सर्विस दे रहे हो और पैसा कमा रहे हो, तो आप ये पांचवें छठे सेक्शन में आ जाओगे, ठीक है। अब तो अब आप पहले छह सेक्शन में देखो क्या देख रहे हो, पहले में एनआर है, दूसरे में एनआर है, तीसरे में एनआर फॉरेन कंपनी कॉमन है, चौथे में बदल गया, तो चौथा बदल गया, दिमाग में याद रखने का चौथा बदल चुका है। अब पांचवें में नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी है, छठे में भी non resident foreign company, agreement approval, ये पांचवा और छठा सेम लग रहा है। अब सातवां देखो फिर से बदल जाएगा, 115 एबी में अब नॉन रेसिडेंट भी नहीं है, फॉरेन कंपनी भी नहीं है, और यहां पर आपका एफआईआई भी नहीं है, क्यूएफआई भी नहीं है, कुछ नहीं है। यहां पर कौन है? यहां पर जो असेसी आता है वो है ओवरसीज फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन। तो यहां पर देखो फिर से असेसी बदल गया, तो इसको सर्कल कर दो, जो बदल गया उसको याद रखना है। आठवें सेक्शन के अंदर नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी फिर से नॉर्मल, नौवें सेक्शन के अंदर फिर से बदल गया, देखो एफआईआई क्यूएफआई।
फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स और क्यूएफआई नहीं है, सॉरी स्पेसिफाइड फंड है। स्पेसिफाइड फंड कहां पर दिया गया है? टेन फोर डी के अंदर दिया गया, वहां जाकर चेक करना पड़ेगा स्पेसिफाइड फंड का डेफिनेशन क्या है। और दसवें सेक्शन के अंदर फिर से बदल गया, वो है NRI, non resident Indian. Non resident Indian कौन होता है? जो नॉन रेसिडेंट है प्लस या तो इंडियन सिटीजन है या तो पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन। तो ये एंटिटी में देखने लायक क्या है? देखो पहले तीन सेक्शन में NR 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 foreign company foreign company foreign company, चौथे में बदल जाता है एफआईआई क्यूएफआई, पांचवें छठे में फिर से NR foreign company with agreement, सातवें में ओवरसीज फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन, आठवें में फिर से एनआर फॉरेन कंपनी, नौवें में एफआईआई और स्पेसिफाइड फंड और दसवें में एनआरआई। इस तरीके से आपको इसको रीड करना है तो याद होगा, नहीं तो याद नहीं होने वाला। ये लिख के ले लो मुझसे, there is no other way to remember all these things. Now अब पहले सेक्शन से लेकर दसवें सेक्शन तक पेयर कौन है? पेयर मतलब जो लोन ले रहा है, जो पैसा ले रहा है, जो सर्विस ले रहा है, वो कौन है? पहले सेक्शन में पेयर जो है वो है गवर्नमेंट और इंडियन कंसर्न। इंडियन कंसर्न मतलब इंडियन कंपनी भी हो सकता है, इंडियन फर्म भी हो सकता है, इंडियन इंसान भी हो सकता है, इंडियन एचयूएफ भी हो सकता है। इंडियन कंसर्न में हर कोई आ जाएगा। पहले में इंडियन कंसर्न और गवर्नमेंट है, दूसरे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड है जिनकी इनकम सेक्शन 1047 के अंदर क्या होती है, एग्जेम्प्ट होती है। तीसरे में सिर्फ इंडियन कंपनी है, इंडियन कंसर्न नहीं है, इंडियन गवर्नमेंट भी नहीं है, सिर्फ इंडियन कंपनी है तीसरे में। चौथे में इंडियन कंपनी भी है और गवर्नमेंट भी है, चेक करो, इंडियन कंपनी भी है गवर्नमेंट भी है। तो पहले में कौन है? इंडियन कंसर्न और गवर्नमेंट, दूसरे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड, तीसरे में सिर्फ इंडियन कंपनी और चौथे में इंडियन कंपनी और गवर्नमेंट दोनों है, ठीक है। पांचवें में फिर से इंडियन कंसर्न और इंडियन गवर्नमेंट, छठे में भी इंडियन कंसर्न और इंडियन गवर्नमेंट, ये दोनों जस्ट पहले सेक्शन के जैसे। तो फिर से इसको घड़ी घड़ी ऐसे याद करने का तो याद होएगा। पहले में इंडियन कंसर्न गवर्नमेंट, दूसरे में इंफ्रास्ट्रक्चर डेट फंड, तीसरे में इंडियन कंपनी, चौथे में इंडियन कंपनी गवर्नमेंट, पांचवें में इंडियन कंसर्न गवर्नमेंट, छठे में भी इंडियन कंसर्न गवर्नमेंट, और सातवें सेक्शन से यहां पर पेयर का कोई रेलेवेंस नहीं बनता है, आप खुद चेक कर लेना, यहां पर कोई पेयर नहीं। यहां पर क्या म्यूचुअल फंड खरीद रहे हो तो पेयर कौन होगा, वो म्यूचुअल फंड कंपनी होगी और कौन, तो वो यहां पर पेयर याद रखना जरूरी नहीं है, तो वो रेलेवेंट नहीं है, ठीक है। अब तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहां पर सामने वाला नॉन रेसिडेंट हमको क्या दे रहा है? तो पहले सेक्शन के अंदर सामने वाला नॉन रेसिडेंट आपको लोन दे रहा है फॉरेन करेंसी में, इंडियन करेंसी में देगा तो यहां पर नहीं आएगा। दूसरे में non resident infrastructure debt fund को लोन दे रहा है किसी भी करेंसी में, अब यहां पर फॉरेन करेंसी नहीं है, चेक कर लो, ठीक है। अब जब तीसरा सेक्शन आता है ना, ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है क्योंकि यहां पर मल्टीपल पॉइंट्स है। यहां पर सामने वाला बंदा अपने को लोन भी दे रहा है या सामने वाला बंदा अपनी कंपनी का, अपनी इंडियन कंपनी है ना हम लोग, तो हमारी कंपनी का लॉन्ग टर्म बॉन्ड खरीद रहा है, और ये दोनों के दोनों जो भी दे रहा है, दोनों में से कोई भी दे सकता है, दोनों भी ले सकता है, उसकी मर्जी। वो लोन भी ले सकता है, वो लोन भी दे सकता है, वो बॉन्ड भी खरीद सकता है, उसकी मर्जी। उसका एक पीरियड है, प्लस ये फॉरेन करेंसी में होना चाहिए, लोन भी foreign currency, long term bond भी फॉरेन करेंसी, और इसका एक पीरियड है। ये जो लोन बोरो कर रहे हो ना आप, ये borrow first seven one seven two thousand twelve से लेकर थर्टी जून 2023 तक चलना चाहिए, मतलब फर्स्ट जुलाई 2023 के पहले तक लोन लेना चाहिए, तो ये सेक्शन एप्लीकेबल है। टैक्स रेट कितना है? फाइव परसेंट है, ठीक है। तो पहले यहां पर तीन अलग किस्म की सिक्योरिटी है। सबसे पहले लोन और लॉन्ग टर्म बॉन्ड, साथ साथ में फॉरेन करेंसी भी है, लॉन्ग टर्म बॉन्ड भी फॉरेन करेंसी में होना चाहिए, लोन भी फॉरेन करेंसी में होना चाहिए और इस पीरियड के अंदर होना चाहिए 2012 जुलाई से लेकर 30 जून 2023 के बीच में। ये पीरियड में पैसा बोरो करना चाहिए, ठीक है। दूसरी चीज जो यहां पर है वो है रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड। अब ये कोई भी करेंसी में चलेगा, कोई भी करेंसी में rupee denominated bond, Indian currency, foreign currency, फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन ये भी 31 मार्च 2023 तक क्या होना चाहिए, इशू होना चाहिए। सॉरी 31 मार्च नहीं है, ये भी 30 जून है, ये मैं चेंज करके डाल दूंगा, ठीक है। 30 जून 2023 तक इशू होना चाहिए। रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड भी 30 जून 2023 तक, तो ऊपर वाला सिक्योरिटी भी 30 जून 2023 तक इशू होना चाहिए, रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड भी 30 जून 2023 तक, इसका 5%। अब यहां पर एक स्टार मार्क किया मैंने, क्यों? क्योंकि यहां पर गवर्नमेंट ने कुछ एग्जेम्पशन दिया है। मैं आपको बताता हूं क्या एग्जेम्पशन। अगर ये रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड आपने 17 सितंबर 2018 से लेकर 31 मार्च 2019 के बीच में अगर इशू हुआ था, अगर ये 17 सितंबर 2018 से लेकर 31 मार्च 2019 के बीच में इशू हुआ था, तो इस रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड पे टैक्स नहीं लगता है। तो अगर इस पीरियड का इंफॉर्मेशन अगर क्वेश्चन में दिया है तो उस पर टैक्स लगेगा ही नहीं, वो टेन फोर सी के अंदर एग्जेम्प्ट है। हाँ, उसके अलावा अगर इशू हुआ है 30 या जून 2023 तक कभी भी इशू हुआ है तो उसके ऊपर आपको 5% टैक्स लग जाएगा। तो ये पीरियड मत भूलना, इसके लिए यहां पर मैंने एक स्टार मार्क करके नीचे इसका नोट लिख दिया है, ठीक है। अब तीसरी सिक्योरिटी जो यहां पर है वो लॉन्ग टर्म बॉन्ड्स है, रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड है, लेकिन अब ये ऐसे वैसे ऐरे गहरे जगह पर नहीं है, ये एक रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज के अंदर आपने खरीदा है, वो भी आईएफएससी के अंदर है, और वो भी 1 अप्रैल 2020 से लेकर 30 जून 2023 के बीच में इश्यू होना चाहिए। तो इस पर आपका टैक्स रेट है 4%। तो यहां पर तीन अलग किस्म की सिक्योरिटी है, पहले लोन और long term bond foreign currency में 2012 से लेकर 2023 के बीच में, दूसरा वाला rupee denominated bond any currency में, तीसरा वाला भी एनी करेंसी है, सिर्फ पहले वाले में फॉरेन करेंसी मेंशन्ड है। दूसरा वाला रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड 2023 तक अगर इशू हुआ है तो 5% टैक्स, अगर 17 सितंबर 2018 से लेकर 31 मार्च 2019 के बीच में इशू हुआ है तो एग्जेम्प्ट। और तीसरा long term bond, rupee denominated bond, recognise stock exchange में परचेस किया है, आईएफएससी के थ्रू परचेस किया है और उसको 2020 से लेकर 30 जून 2023 के बीच में परचेस किया है तो आपको 4% टैक्स लगेगा। I hope it is clear to all of you. अब चौथे सेक्शन की तरफ बढ़ते हैं। चौथे सेक्शन के अंदर क्या इंस्ट्रूमेंट है? चौथे सेक्शन के अंदर भी आप रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड खरीद रहे हो या तो गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद रहे हो। आप रुपी डिनोमिनेटेड बॉन्ड या तो government security, non resident is buying rupee denominated bond, non resident नहीं है यहां पर, एफआईआई क्यूएफआई है, FII QFIs are buying rupee denominated bond और गवर्नमेंट सिक्योरिटी। अब यहां पर कौन क्या खरीदेगा? देखो, Indian company rupee denominated bond issue करेगी और गवर्नमेंट गवर्नमेंट सिक्योरिटी इशू करेगी, ठीक है। अब जहां पर भी पीरियड डाला है, प्लस यहां पर करेंसी कोई भी चलेगी, एनी करेंसी, यहां पर फॉरेन करेंसी मेंशन नहीं किया है, तीसरे सेक्शन में मेंशन किया था, पहले में भी मेंशन किया था।
लेकिन दूसरे और चौथे में फॉरेन करेंसी नहीं है। तो यहां पर पीरियड डाला है गवर्नमेंट ने, 1 जून 2016 से लेकर 30 जून 2023, सॉरी 1 जून 2013 से लेकर 30 जून 2023 के बीच में अब लोन नहीं बोरो होना चाहिए, इंटरेस्ट पेबल होना चाहिए। चेक करिए, यहां पर इंटरेस्ट पेबल का डेट है, पिछले सेक्शन में लोन बोरोवल का डेट था। ये डेट में तो फर्क है ही, प्लस उसके कैटेगरी में भी फर्क है। वहां पर बोरोवल उस पीरियड में होना चाहिए था और यहां पर इंटरेस्ट पेबल इस पीरियड में होना चाहिए। I hope it is clear to all of you. अब पांचवें सेक्शन में क्या कर रहे हो, नॉन रेसिडेंट फॉरेन कंपनी आपको क्या कर रहा है, सर्विस दे रहा है, आप बदले में रॉयल्टी पे कर रहे हो, लेकिन उसका इंडिया में पी नहीं है। छठे सेक्शन में वो सर्विस दे रहा है, आपको रॉयल्टी एफटीएस पे करना है उसको, लेकिन उसका इंडिया में पी है, उसका ब्रांच है, वो ब्रांच के थ्रू आपको सर्विस दे रहा है, ठीक है। अब सातवें सेक्शन में वो क्या कर रहा है, वो यूटीआई के यूनिट्स खरीद रहा है, म्यूचुअल फंड के यूनिट्स खरीद रहा है और फॉरेन करेंसी में खरीद रहा है। चेक करो, यूटीआई और म्यूचुअल फंड के यूनिट्स फॉरेन करेंसी में। आठवें सेक्शन में वो इंडियन कंपनी के बॉन्ड्स खरीद रहा है फॉरेन करेंसी में, या public sector undertaking, public sector company के बॉन्ड्स खरीद रहा है जो गवर्नमेंट बेचती है, वो भी फॉरेन करेंसी, या जीडीआर खरीद रहा है वो भी फॉरेन करेंसी में। ये तीन चीज खरीद रहा है, तीनों फॉरेन करेंसी, इंडियन कंपनी के बॉन्ड्स, पब्लिक सेक्टर कंपनी के बॉन्ड जो गवर्नमेंट बेचती है और जीडीआर, तीनों के तीनों फॉरेन करेंसी। नौवें सेक्शन में क्या है, कोई भी सिक्योरिटी अदर देन 115 एबी किसी भी करेंसी में, यहां पर फॉरेन करेंसी नहीं है, चेक करो। इतनी बारीकी से पढ़ना पड़ता है बेटा एग्जाम के लिए, तब जाकर आपको सही नंबर आएंगे एनआर टैक्सेशन में। और दसवें सेक्शन में क्या है, एक एनआरआई आपके स्पेसिफाइड असेट्स में इन्वेस्ट करता है। स्पेसिफाइड असेट्स मतलब एक फॉरेन करेंसी में खरीदा हुआ असेट होना चाहिए, और चार किस्म के असेट्स है। पहला, इंडियन कंपनी के शेयर्स जिसमें प्राइवेट पब्लिक दोनों कवर्ड है, चलेगा, प्राइवेट भी चलेगा पब्लिक भी चलेगा, लेकिन उस एनआरआई को इंडियन कंपनी के शेयर्स प्राइवेट या पब्लिक कोई भी हो फॉरेन करेंसी में खरीदना पड़ेगा, कन्वर्टेबल फॉरेन एक्सचेंज में। सेकंड, पब्लिक कंपनी के डिबेंचर्स, प्राइवेट कंपनी के डिबेंचर यहां पर नहीं कवर्ड है। थर्ड, पब्लिक कंपनी का डिपॉजिट, प्राइवेट कंपनी का डिपॉजिट यहां नहीं कवर्ड है। फोर्थ, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। तो शेयर्स पब्लिक प्राइवेट दोनों चलेगा, लेकिन डिपॉजिट और डिबेंचर सिर्फ पब्लिक कंपनी का और गवर्नमेंट सिक्योरिटीज, ठीक है। ये आपके 10 सेक्शन हो गए। अब इसके आगे का जो भी भाषण है ना, ये बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, आपको ये पहले तीन पे ही ज्यादा फोकस करना है और फोर्थ पे थोड़ा सा। अब चौथ, अब चौथा पॉइंट क्या, रेट्स ऑफ टैक्स। अब चौथा पॉइंट रेट्स ऑफ टैक्स है। सबसे पहले सेक्शन में टैक्स रेट कितना है, 20%, और टीडीएस कहां कटेगा, 195। दूसरे में 5%, टीडीएस 194 एलबी, टीडीएस का सेक्शन भी मैंने मेंशन कर दिया। तीसरे में कुछ केसेस में 5, कुछ केसेस में 4, मैंने आपको बता दिया 4% वो आईएफएससी वाले केस में 4% है, 194 एलडी में आपका टीडीएस है। चौथे सेक्शन में 5%, 194 एलडी। पांचवें सेक्शन में 10% और DT double A whichever is lower. छठे सेक्शन में आपका नॉर्मल टैक्स रेट्स है, फॉरेन कंपनी है तो 40%, और अगर इंडियन का, और अगर फॉरेन कंपनी नहीं है, नॉन रेसिडेंट है, इंडिविजुअल है तो स्लैब रेट, फर्म है तो 30%, जो भी है, टीडीएस 195। सातवें सेक्शन में आपका एलटीसीजी यहां पर कवर्ड है, एसटीसीजी नहीं कवर्ड है। एसटीसीजी जैसे टैक्स होता है वैसे करिए, एलटीसीजी 10%, टीडीएस 196 बी में कटता है।
आठवां सेक्शन, इंटरेस्ट भी 10% है, एलटीसीजी भी 10% है, एसटीसीजी कवर्ड नहीं है, एसटीसीजी नॉर्मली जैसे टैक्स होता है वैसे करिए, 196 सी में टीडीएस कटेगा। दसवें नौवें सेक्शन में मल्टीपल टैक्स रेट है, एलटीसीजी नॉर्मल वाला 10%, एसटीसीजी नॉर्मल वाला 30%, ट्रिपल वन ए वाला एसटीसीजी है तो जो जैसे टैक्स होता है वैसे 15%, वन वन टू ए वाला एसटीसी एलटीसीजी है तो जो नॉर्मल टैक्स होता है 10%, 1 लाख का एग्जेम्पशन जैसे सबको मिलता है वो मिलेगा। अब इंटरेस्ट के लिए दो रेट है, अगर एफआईआई इंटरेस्ट कमा रहा है, डिविडेंड कमा रहा है तो 20%, लेकिन स्पेसिफाइड फंड इंटरेस्ट या डिविडेंड कमा रहा है तो 10%। और अगर इसमें भी अगर इंटरेस्ट 194 एलडी वाला है, क्योंकि यहां पर एफआईआई कवर्ड है ना, अगर 194 एलडी वाला इंटरेस्ट कमा रहा है एफआईआई तो फिर वो 5% पे टैक्स होगा। लास्ट बट नॉट लीस्ट दसवां सेक्शन, इंटरेस्ट 20%, एलटीसीजी 10% और 195 में आपका टीडीएस कटेगा। टीडीएस का सेक्शन मैंने हर जगह पे लिखा है, ठीक है। इसके बाद जो भी है वो सब कुछ बहुत कॉमन है। अब 28 टू 44 सी, क्या पीजीबीपी का डिडक्शन मिलेगा? इसके अगेंस्ट नहीं मिलेगा, पहले इंटरेस्ट के अगेंस्ट, दूसरे अगेंस्ट के नहीं, तीसरे के अगेंस्ट भी नहीं, चौथे के अगेंस्ट भी नहीं, पांचवें के अगेंस्ट भी नहीं, लेकिन छठे के अगेंस्ट आपको मिलेगा, क्योंकि यहां पर आपका इंडिया में ब्रांच है और आप एक नॉर्मल पीजीबीपी इनकम निकालोगे। लेकिन यहां पर मैंने दो एस्ट्रिक्स मार्क करके रखा हूं, क्यों? क्योंकि यहां पर कुछ पॉइंट आपको दिमाग में रखना पड़ेगा जो अपने क्लास में देखा था। दैट इज, अगर फॉरेन कंपनी का या नॉन रेसिडेंट का इंडिया में ब्रांच है और उसके थ्रू वो सर्विस दे रहा है रॉयल्टी एफटीएस, 44 डीए एप्लीकेबल है, सारे पीजीबीपी के खर्चे मिलेंगे, लेकिन कुछ खर्चे नहीं मिलेंगे। पहला, जो खर्चा wholly and exclusively Indian branch के लिए नहीं करता है वो डिडक्शन नहीं मिलेगा। इसका मतलब उसको wholly and exclusively Indian branch के लिए खर्चा करना पड़ेगा तो वो डिडक्शन मिलेगा, पहली चीज। दूसरा, अगर अपने एचओ से कोई सर्विस ले रहा है या अपने दूसरे ब्रांच से कोई सर्विस ले रहा है और उनको पेमेंट कर रहा है, उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा, बिकॉज वो पेमेंट टू सेल्फ माना जाता है, उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। तीसरा पॉइंट, अगर किसी थर्ड पार्टी से सर्विस लिया है और एचओ ने उसको पेमेंट किया है और मैं एचओ को रीइंबर्स कर रहा हूं, तो मैं एचओ को रीइंबर्स कर रहा हूं और बोल रहा हूं यार उसको पेमेंट कर दो, मैंने उससे सर्विस लिया था, उसका डिडक्शन आपको मिलेगा। तो ये तीन पॉइंट यहां पर लिखे गए हैं, तो ये मुझे जरूरी लगा कि इसके साथ ये जानना जरूरी है, सिर्फ ये चार्ट सफिशिएंट नहीं होगा, तो ये नोट मैंने नीचे लिख दिया है, ठीक है। I hope it is clear to all of you. ये कौन सा सेक्शन था? छठा सेक्शन। सातवें सेक्शन में 28 टू 44 सी नहीं मिलेगा, आठवें सेक्शन में नहीं मिलेगा, नौवें में नहीं मिलेगा, दसवें में नहीं मिलेगा। दसवें तक कहीं पर भी आपको 28 टू 44 सी नहीं मिलने वाला, ठीक है। अब चैप्टर 6 के बारे में बात करते हैं, थोड़ा सा अजीब है। चैप्टर 6 से पहले चार सेक्शन में नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा और चौथे में भी नहीं मिलेगा, लेकिन 80 एलए पहले चारों में मिलेगा, चेक करना। 80 एलए ये इकलौता सेक्शन है जो पहले चारों इंटरेस्ट के अगेंस्ट मिलता है आपको। लेकिन पांचवें और छठे सेक्शन में रॉयल्टी और एफटीएस के अगेंस्ट आपको चैप्टर 6 का डिडक्शन मिलता है, चेक करो, मिलता है। पहले चार में नहीं मिलेगा, पहले चार में सिर्फ 80 एलए मिलेगा, पांचवें और छठे में आपको यस यस मिलेगा रॉयल्टी एफटीएस के अगेंस्ट। 115 ए में भी क्लेम कर सकते हो, 44 डीए में भी चैप्टर 6 से क्लेम कर सकते हो, लेकिन सातवें आठवें नौवें दसवें में आपको नहीं मिलता है, चेक करो चैप्टर 6 से नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, नहीं मिलता है, चेक कर लो।
अगला point, set off of loss. अगर आपका कोई दूसरा बिजनेस बिजनेस है इंडिया में या दूसरा कोई हेड ऑफ इनकम में लॉस है, आप सेट ऑफ करना चाहते हो, वो हर जगह पर मिलेगा, आप चेक कर लो, सब जगह कॉमन है, हर जगह कॉमन है। तो ये एक कॉमन पॉइंट है, ये एक कॉमन पॉइंट है। सातवां और आठवां, आठवां क्या है? अदर इनकम। अगर आप इन इनकम्स के अलावा, ये स्पेशल इनकम्स के अलावा कोई और अदर इनकम भी कमाते हो तो other income will be tax at normal rate, normal rate पे टैक्स हो जाएगा, ठीक है। तो other income will be tax at normal rate. क्या अदर इनकम के अगेंस्ट मुझे चैप्टर सिक्स से मिलेगा? उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं, आंख बंद करके लो। अदर इनकम के अगेंस्ट जैसे चैप्टर सिक्स से बाकी सबको मिलता है वैसे आपको भी मिलेगा, ठीक है। अब आता हूं मैं नौवें पॉइंट की तरफ। नौवां पॉइंट भी थोड़ा सा वेरिएशन है, कहीं है कहीं नहीं है, कहीं है कहीं नहीं है। जैसे पहले चार में ये कॉमन है, पहले इनफैक्ट पहले पांच में ये पॉइंट कॉमन है, नौवां पॉइंट, ठीक है, पहले पांच में कॉमन है। कैसे? क्या आरओआई भरना जरूरी है? सुनो, अगर आप सिर्फ इंटरेस्ट इनकम कमाते हो या आप सिर्फ रॉयल्टी इनकम कमाते हो और आपका टीडीएस 115 ए में जो रेट दिया गया है उस हिसाब से कटा है तो आपको आरओआई भरने की जरूरत नहीं है। मतलब अगर 115 ए के रेट से कम में कटा है तो आपको आरओआई भरना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर 115 ए में रेट 20% है और आपका टीडीएस डीटी डबल ए की वजह से 15% पे कटा है तो आरओआई भरना पड़ेगा। लेकिन अगर 115 ए में रेट 20% है और आपका टीडीएस 20% पे, तो आपको आरओआई भरने की जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है, जरूरत नहीं है और जरूरत नहीं है, ठीक है। आप सिर्फ रॉयल्टी कमा रहे हो, इंटरेस्ट कमा रहे हो और आपका टीडीएस 115 ए के हिसाब से कटा है, लोअर रेट पे नहीं कटा है, तो आरओआई भरने की जरूरत नहीं है। हाँ, छठे सेक्शन में आपको आरओआई भी भरना पड़ेगा, आपका इंडिया में ब्रांच है भाई, आपको आरओआई भी भरना पड़ेगा, आपको ऑडिट भी करवाना पड़ेगा, ठीक है, आपको प्रॉपर बुक्स मेंटेन करना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा छठे सेक्शन में। अब सातवें सेक्शन में आपको आरओआई भरना मैंडेटरी है 115 एबी में, मैंडेटरी। नौवें सेक्शन में, सॉरी आठवें सेक्शन में आरओआई की जरूरत नहीं है अगर आप सिर्फ इंटरेस्ट इनकम कमाते हो और टीडीएस कट चुका है तो आरओआई की जरूरत नहीं है। अब नौवें सेक्शन में भी आपको आरओआई हमेशा भरना है, भले आप सिर्फ आप इन दो सेक्शन में ना, भले आप सातवें और नौवें सेक्शन में आप सिर्फ ये इनकम कमाते हो, टीडीएस कट भी गया ना तो भी आरओआई भरना मैंडेटरी है। ये दोनों सेक्शन में आरओआई भरना मैंडेटरी है, मैंडेटरी। लेकिन ये आठवें सेक्शन में आरओआई भरना मैंडेटरी नहीं है अगर आप सिर्फ इंटरेस्ट कमाते हो, टीडीएस कट गया है। और दसवें सेक्शन में भी आपको आरओआई भरना मैंडेटरी नहीं है अगर आप सिर्फ इंटरेस्ट और एलटीसीजी कमाते हो और आपका टीडीएस कट गया है। तो देखो कितना कॉम्प्लिकेशन है। अनलेस एंड अनटिल अगर आपके सामने ये सारे प्रोविजंस एक साथ नहीं होंगे तो आपको कभी जिंदगी में इन प्रोविजंस पे कंफर्ट नहीं आएगा। मैं उम्मीद करता हूं अगर आपको अब इन प्रोविजंस में जरूर कंफर्ट आ जाएगा। अगर आ जाता है तो इस वीडियो को जबरदस्त वायरल कर दो, फैला दो जितने लोगों में फैला सकते हो, जितने लोगों को फायदा दे सकते हो, और नीचे कमेंट करके बताओ क्या ये वीडियो आपको यूजफुल लगा, क्या ऐसी और कुछ चीजें सोचकर मैं अभी लास्ट कुछ दिन बचे हुए उसमें मैं लाने की कोशिश करूं कि नहीं करूं, बताइए मुझे। चलिए इतना तो कर ही सकते हो नीचे कमेंट, ठीक है। अब बच गए हैं लास्ट दो पॉइंट, वो क्या है? फर्स्ट प्रोवाइजो टू 48, क्या है वो? टीटीबीआर टीटीएसआर, याद करो रूल 115 ए। सेकंड प्रोवाइजो टू 48 क्या है? इंडेक्सेशन। अब देखो यहां पर तो ये सब रेलेवेंट नहीं है, ये सब एंड में काम आएगा। कहां पर? जब आप म्यूचुअल फंड एक्सेट्रा बेचोगे, ये कहीं, ये कहीं काम नहीं आने वाला, ये आखिर में काम आएगा लास्ट के चार सेक्शन। देखो कहीं पर भी आपको ना ये मिलता नहीं है। देखो फर्स्ट प्रोवाइजो सेकंड प्रोवाइजो, सिर्फ लास्ट वाले सेक्शन में आपको फर्स्ट प्रोवाइजो सेकंड प्रोवाइजो तो कहीं पर भी नहीं है, चेक करो, सिर्फ लास्ट वाले सेक्शन के अंदर आपको फर्स्ट प्रोवाइजो मिल रहा है।
फर्स्ट प्रोविजो मतलब लास्ट वाले सेक्शन में जो एनआरआई वाला प्रोविजन है वहां पर आपको फर्स्ट प्रोविजो टू 48 का प्रोविजन अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। नाउ एक आखिरी चीज यहां पर है, वो ये है कि ये मैं डिविडेंड के बारे में आपको बता दिया, ये मैं इंटरेस्ट से रिलेटेड एक पॉइंट है, वो क्या है कि अगर कोई नॉन रेसिडेंट किसी आईएफएससी वाले को लोन देता है और बदले में इंटरेस्ट कमाता है तो वो इंटरेस्ट तो गवर्नमेंट ने पूरा का पूरा एग्जेम्प्ट कर दिया है, सेक्शन 10-15 में चेक करो, उस पर तो 115 ए छोड़ो, कुछ भी नहीं लगेगा, चेक कर लो, नो टैक्स, क्लियर। और एक आखिरी चीज बता देता हूं, ठीक है, ये जो आपकी इंटरेस्ट इनकम है ना, ये इंटरेस्ट इनकम, ये इंटरेस्ट इनकम, ये इंटरेस्ट इनकम, ये इंटरेस्ट इनकम, ये इंटरेस्ट इनकम और ये रॉयल्टी इनकम, ठीक है। तो ये जो इंटरेस्ट और ये जो रॉयल्टी इनकम है ना, ये इंटरेस्ट और रॉयल्टी और एफटीएस और डिविडेंड, इस पर आपको मैट नहीं लगेगा, नो मैट इफ आपका tax rate is less than 15%, that is the rate of MAT. मतलब अगर आपका टैक्स रेट मैट के रेट से कम है तो आपको मैट नहीं लगेगा। मिसाल के तौर पर आपका फर्स्ट केस में क्या आपका टैक्स रेट मैट के केस से कम है? नहीं, ज्यादा है, तो यहां पर मैट लगेगा, मैट लगेगा। सेकंड केस में मैट नहीं लगेगा, थर्ड में नहीं लगेगा, फोर्थ में नहीं लगेगा, फिफ्थ में भी नहीं लगेगा। तो फर्स्ट केस में आपको मैट लगेगा, बाकी सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ में नहीं लगेगा, because second third fourth fifth में आपका जो टैक्स रेट है वो मैट के टैक्स रेट से कम है। I hope it is clear to all of you, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सबको ये पर्टिकुलर कंपाइलेशन बहुत मदद करेगा बेटा, आप बस इसी को फॉलो करना, इसमें सब कुछ कवर हो जाता है। इसमें ऑलमोस्ट 50% एनआर टैक्सेशन आपका कवर हो जाता है। और जो एनआर का डिफिकल्ट पार्ट है, देखो एनआर में रेजिडेंशियल स्टेटस डिफिकल्ट नहीं है, पोएम डिफिकल्ट नहीं है, और जो प्रिजम्पटिव इनकम है ना 44B 44BB वो डिफिकल्ट नहीं है, बहुत आसान प्रोविजन है वो। एनआर में जो भी तकलीफ दे प्रोविजन है वो ये है, ठीक है। तो उसका कंपाइलेशन अभी अपने सामने है, इसका मैक्सिमम फायदा उठाओ और इसको अच्छे से रट्टा मार के जाना, इसको छोड़ के नहीं जाना, नहीं तो एंड में क्या होता है आपसे पढ़ाई नहीं होती है तो आप छोड़ देते हो बेटा। ये मत करना बेटा, प्लीज मेहरबानी करना मुझ पे और अपने आप पे, ये मत करना, ठीक है। तो पूरी ताकत लगा दो बेटा, लास्ट कुछ समय बचा हुआ है आपके पास। आज कितनी तारीख है जब मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं? आज है 21 तारीख, 21 अक्टूबर, आपके एग्जाम से अगले 10 दिन के अंदर। तो अगले 10 दिन और उसके बाद के जो 15 दिन है, मतलब लगभग 25 दिन, ठीक है, ये 25 डेज आपकी जिंदगी के सबसे इंपॉर्टेंट 25 डेज होने वाले हैं। ये 25 डेज बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे आपकी लाइफ में, ये चीज याद रखना। इसमें जरा भी आलसपना नहीं दिखाना बेटा, इसमें पूरी मेहनत करना, पूरी ताकत लगा देना। जरा भी आपको लगता है कि भाई मेरे को थोड़ी सी भी आलसपन आ रही है यार, जरा 2 घंटा आराम कर लेता हूं, 1 घंटा, नहीं बेटा, ये सब चीज करने के लिए पूरी जिंदगी बची हुई है आपके पास। अगर आपने एम किया है कि आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में पास करना है तो आपका एम और बढ़ जाना चाहिए कि आपको रैंक लाना है। अगर आपका रैंक एम है तो आपका और एम बढ़ जाना चाहिए, आपको टॉप 10 में आना है। टॉप 10 एम है तो आपका और एम बढ़ जाना चाहिए, आपको ए आर 1 लाना है। ये एम होना चाहिए बेटा आपका ये, और कोई बड़ी बात नहीं है। ये चीज हमेशा याद रखना कि आपके पास्ट में आपको कितने नंबर आए, आपके पास्ट में आपको कितने अटेम्प्ट लगे, आपका सीए फाइनल का ये पहला अटेम्प्ट है, दूसरा अटेम्प्ट है, चौथा अटेम्प्ट है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपने सीए इंटर में 2 अटेम्प्ट लगा दिए, 4 अटेम्प्ट लगा दिए, या आप सीए इंटर में ऑल इंडिया 1 आ गए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पास्ट एक्सपीरियंस सीए फाइनल में मैटर नहीं करता है।
आप आज कैसे परफॉर्म करते हो वो मैटर करता है। Every day is a new day in CA, और हर एक दिन को एक नए दिन की तरह आपको लेना है। तो आपको ये सब नहीं सोचना है कि यार सर मैंने तो सर वो पहले पहले तो मेरे को कभी जिंदगी में सर रैंक आया नहीं है। ऐसा नहीं होता है बेटा, ऐसा नहीं होता है। नवंबर 2018 या नवंबर 2019, AIR one, I don't want to take the name, AIR one never ever got rank in his life, but directly in CA final उसको AIR one आ गया। उस बच्चे की हिम्मत देखो, उसको अपने आप पे बिलीफ था कि मैं कर सकता हूं, तो आप भी क्यों नहीं कर सकते हो बेटा, कर सकते हो आप भी। अपने आप पे भरोसा रखो, अपने आप पे भरोसा रखो और बस अभी जो दिन चले गए वो चले गए, अब जो दिन बचे हैं उसमें पूरी मेहनत करो, ताकत से पूरी ताकत लगा दो और डरो मत। सर मेरा थर्टी परसेंट सिलेबस अभी तक हुआ नहीं है, कोई चिंता बात, चिंता वाली बात नहीं है। सेवेंटी परसेंट सिलेबस भी हो गया है, सिक्सटी परसेंट सिलेबस भी हो गया है, फिफ्टी परसेंट सिलेबस भी हो गया है, तू एग्जाम देके आ जा, हिम्मत से एग्जाम देके आ, लेकिन जितना पढ़ रहा है वो अच्छे से पढ़, जितना लिखेगा एग्जाम में अच्छे से लिखना। सत्तर मार्क का पेपर लिख के साठ आ सकता है, पैंसठ आ सकता है, आ सकता है, आता है लोगों को, सत्तर मार्क का लिखने पर भी साठ पैंसठ आता है, कोई चिंता वाली बात नहीं है, डरने का नहीं, जितना हुआ उस हिसाब से आप एग्जाम दो। और जो नहीं हुआ उसके बारे में मत सोचो, जो नहीं हुआ उसकी नेगेटिविटी दिमाग में मत डालो, जो हो चुका है उसको पॉजिटिवली लो और आगे बढ़ो लाइफ में। किसी का भी हंड्रेड परसेंट पढ़ के सीए फाइनल एग्जाम में नहीं होता है, इसका मतलब ये नहीं है कि वो पास नहीं होते, पास हो जाते, कोई दिक्कत नहीं है। आपको थोड़ा सा हिम्मत रखना है, थोड़ा स्मार्टली काम करना है बेटा, ठीक है। तो ध्यान रखो सब लोग अपना। आई होप, मैं उम्मीद करता हूँ ये कंपाइलेशन आप लोगों को बहुत हेल्प किया होगा और हेल्प करेगा, और इसका जो सॉफ्ट कॉपी वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर लूंगा। आप इसको मैक्सिमम शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, नीचे कमेंट करके भी बताओ कि कैसा लगा आपको ये कंपाइलेशन, ठीक है। Take care all of you, ध्यान रखो सब लोग, बाय, मिलता रहूंगा जरूर इसी तरीके से और जबरदस्त वीडियोस के साथ। Take care.